Tilka Manjhi Bhagalpur university दलाली के चरम सीमा पे है। आए दिन इस यूनिवर्सिटी से वीडियो वायरल होते ही रहते हैं कि कोई गुप्त दरवाज़ा से डिग्री और पैसा का लेन देन करता है तो कहीं जगह कर्मचारी और रंगे हाथ पैसा लेते और डिग्री देते पकड़े जाते हैं। इसी के संदर्भ में हाल में हुई घटना को ध्यान में रखते हुए हिंदुस्तान लाइव के द्वारा एक खुलासा की गई है और तलब जारी किया गया है कि 1500 में ओरिजिनल और 800 में प्रोविजनल बिहार के तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी में हर सेवा का रेट तय है और दलाल करते हैं यहाँ पे सौदा। पूरी खबर, पूरी रिपोर्ट क्या है पूरी खबर और क्या इस विषय में यूनिवर्सिटी प्रशासन द्वारा संज्ञान लिया गया है, सभी के बारे में जानेंगे इस विशेष रिपोर्ट में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे भी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसा कि आपको साइड स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, ये हिंदुस्तान लाइव का कल का ही रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि 1500 में ओरिजिनल, 800 में प्रोविजनल और दलालों ने पेंडिंग सुधार को लेकर सर्टिफिकेट तक का अलग अलग रेट तय रखा है। दूर दराज के जिलों से आए विद्यार्थी से और ज़्यादा वसूली की जाती है। सभी सेवा का रेट तय कर रखा गया है जो छात्र को देना ही पड़ता है। आगे रिपोर्ट में कहा गया है कि बिहार के प्रतिष्ठित तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय TMBU के परीक्षा विभाग में हर दिन विद्यार्थियों को अपनी अलग अलग समस्याओं को लेकर पहुंचते हैं। कोई रिजल्ट पेंडिंग तो कोई ओरिजिनल सर्टिफिकेट तो कोई उत्तर पुस्तिका की छायाप्रति समेत अन्य कार्य के लिए आ रहे हैं। इसमें काफ़ी संख्या में दूर दराज के विद्यार्थी भी शामिल हैं। परेशान छात्र छात्राओं से विश्वविद्यालय में हावी हुए दलाल किस्म के लोग अवैध उगाही कर रहे हैं। ओरिजिनल, प्रोविजनल, माइग्रेशन सबका रेट तय कर रखा है। छात्र छात्राओं की मजबूरी का फायदा बाहरी दलाल उठा रहे हैं, जो विद्यार्थियों से काम के नाम पर जमकर रुपये ठग रहे हैं। दलालों ने पेंडिंग सुधार से लेकर सर्टिफिकेट तक का अलग अलग रेट तय रखा है। दलालों के चुंगल में फंसे कई विद्यार्थियों से बातचीत करने पर जानकारी मिली कि सभी कार्य के लिए अलग अलग रेट है। विद्यार्थियों के मुताबिक ओरिजिनल डिग्री के लिए एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये, प्रोविजनल सर्टिफिकेट के लिए पाँच सौ से आठ सौ रुपये, माइग्रेशन सर्टिफिकेट के लिए पाँच सौ से आठ सौ रुपये, परीक्षा देने के बाद अनुपस्थित किए जाने पर क्लियर कराने के लिए एक हज़ार से दो हज़ार रुपये, अंक पत्र के लिए पाँच सौ से सात सौ रुपये, उत्तर पुस्तिका फोटो कॉपी के लिए पाँच सौ से आठ सौ रुपये के करीब तय किया गया है। मुंगेर के बरियारपुर निवासी छात्र ने बताया कि उन्हें मूल प्रमाण पत्र की काफ़ी ज़रूरत थी। उन्होंने अप्रैल में ऑनलाइन आवेदन भी कराया था। जब वो फोटो कॉपी कराने के लिए बीबी परिसर स्थित एक फोटो कॉपी स्टॉल पर पहुंचे तो उन्हें उनसे एक युवा ने कहा, सर्टिफिकेट की ज़रूरत बताते ही उसने कहा कि वह काम करवा देगा, लेकिन चालान कटने के बाद उसे अतिरिक्त पंद्रह सौ से रुपये देने होंगे। काफ़ी मोलभाव करते हुए नौ सौ रुपये पे बात बनी। युवक ने तीन दिन में सर्टिफिकेट उपलब्ध करा दिया। इसी तरह पेंडिंग क्लियर कराने के लिए कई दिनों से भटक रहे कहल गांव के एक विद्यार्थी ने बताया कि उसका रिजल्ट पेंडिंग में है पार्ट थ्री का।
वीवी आने पर परीक्षा विभाग के बाहर एक युवक ने उनसे कहा कि काम करा देगा। उसने कहा था कि काम होने के बाद पैसा लगेगा, लेकिन कुछ आवेदन परीक्षा विभाग में फॉरवर्ड कराने के बाद आठ सौ रुपये ले लिया। इसके बाद उसने फ़ोन उठाना ही बंद कर दिया। उसने कहा कि दो हज़ार में उसका रिजल्ट क्लियर हो जाएगा, लेकिन उसके साथ ठगी हो गई है। इन सभी जानकारी को लेकर परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर आनंद कुमार झा के पास गई गई और उनसे भी इनसे अवगत कराया गया। फिर देखिए वो क्या कहते हैं। विद्यार्थियों से अपील की जाती है, परीक्षा नियंत्रक ने ऐसा कहा कि विद्यार्थियों से अपील की जाती है कि वे किसी भी काम के लिए दलालों के चुंगल में ना फंसे। जरूरी होने पर छात्र दरबार के साथ ही परीक्षा विभाग में भी आवेदन कर सकते हैं। यदि कोई रुपये की मांग करे तो सबूत के साथ जानकारी दें, कार्रवाई की जाएगी उन सभी पे। डॉक्टर आनंद कुमार झा, परीक्षा नियंत्रक, TMBU. बहुत जांच पड़ताल के बाद ये पता चला कि TMBU के ही कुछ कर्मी जो हैं दलालों से मिली भगत है। परीक्षा विभाग में बाहरी दलालों की सक्रियता कुछ कर्मियों की वजह से है, जो दलालों के कहे में आकर चंद रुपयों के लिए इस तरह के कृत्य में शामिल होते हैं। इस तरह की कई घटनाओं का ऑडियो वीडियो कुछ दिन पूर्व जारी भी हो चुका था। कैमरे में एक दलाल और एक कर्मी पर कार्रवाई भी हो चुकी है। यह है भागलपुर यूनिवर्सिटी में काम करने वाले कर्मियों की घिनौनी हरकतें। आप तमाम छात्र छात्राएं जो इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर नहीं देख रहे हैं, उनके तक पहुंचाने का कोशिश करें ताकि वो सभी समझ जाएं, उन्हें किसी भी दलाल के चुंगल में नहीं फंसना है। आपको किसी भी प्रकार के सर्टिफिकेट, माइग्रेशन, मार्कशीट, प्रोविजनल जो भी चाहिए आप छात्र दरबार में आवेदन दें। हर एक सैटरडे को छात्र दरबार लगता है। आप सोमवार से लेकर बुधवार तक आवेदन जमा कर सकते हैं। छात्र दरबार का जो है छात्र शाखा केंद्र से आप फॉर्म लेके भर सकते हैं। सैटरडे को छात्र दरबार में जाएं, वहाँ पे आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी या फिर जो भी सर्टिफिकेट लेने होंगे वो वहाँ पे प्रदान कर दिए जाएंगे। किसी भी दलाल के चक्कर में पंद्रह सौ या फिर आठ सौ रुपये की बर्बादी ना करें। हो सकता है वो डिग्री, वो सर्टिफिकेट आपको फेक भी दिया जा रहा हो। बहुत सारे छात्र छात्राएँ जो कि एब्सेंट हो जाने पे या फिर फेल कर जाने पे दलालों के चक्कर में अपने मार्कशीट को बदलवा कर ले रहे हैं। हो सकता है उनका मार्कशीट डुप्लीकेट हो। जब आगे उनके गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन होगी और फिर उनका वेरिफिकेशन किया जाएगा तो वहाँ पे वो डिफ़ॉल्टर प्राप्त हो जाएंगे, जिनके बाद फिर उनकी जॉब भी नहीं लग पाएगी। तो ये सारी जानकारी से आप लोग बच के रहें। आई होप कि ये जानकारी आप सभी के काम की होगी और इसे आप सभी दोस्तों के पास शेयर करेंगे जो भी इस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे होंगे, ताकि वो इस धोखे में ना पड़ सकें।